मेरे पहले के वीडियो में आपने देखा मारूती नंदन के कष्ट पंजयन सारंगपुर के सूरुप को और इस वीडियो में आप देखेंगे मारूती नंदन को बुराख्या दाधा के सूरुप में यह स्थल वाउनाकर से 80 km अम्रेले से 30 km और लाटी से 130 km की दूरी पे वीडियो की शुरूआत करेंगे बुरख्य अनुमान जी की इतियास से संस्री दामोदर दास जी जो खाड़े के संते उनके सपनों में स्वयम बुरख्य दादा याने हनुमान जी माराज आय थे और उन्होंने ये आदेश किया था कि लाखी और सबार प्रदेश के बीछ तेक सुद्पुनम मंगलवार हनुमान जैन्ती के दिन ठीक रात बारा बजे हनुमानी माराज दर्ती फार के स्वयम ही यहां पे प्रगट हुए थे तो चलो अब दर्सुन कर ले बुरख्य दादा जी के इस अद्भूत प्रतीमा के इनके बिलकुत दाइनी और पास में है संत स्री दामुदर्दास जी की यह प्रतीमा और चरौन पादु का जो नोंने सबसे पहले बुरख्य दादा जी की पूझा की थी इसकी बाएं और है यह राम दर्बार जिसमें प्रभू स्री राम, माता जानकी और लक्समन जी की प्रतीमा हैं जिनके दर्सुन करके अब दनी हो जाओगे यहां पर रहने के लिए एसी और नौन एसी सब मिना कर बावन रूम की सुविदा उपलबत हैं और यह रूम इतने बड़े हैं कि एक रूम में साथ से आथ आडमी आराम से रुख सकते हैं आम दिनों में तो आपको यहां पर रुखने के लिए आसानी से जगह मिल जाएगी पर अगर आप किसी तैवार की दिन यहां पर रुखना चाहते हैं तो इनकी वेबसाइट और सेल नंबर आप स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे वहां चाकर रूम की अवेलिविटी के बारे पर जरूर से जाज कर लें चाय और नास्ते की सुविता आपको यहां पर पुरा दिन मिलेगी दोपेर के बोजन का समय 12 से टाई बजे और साम के बोजन का समय सारे 8 से लेके 10 बजे तक आपको गरजे साही स्वाजिश्ट बोजन यहां पर मिलेगा वह प्रसादी के कर दिए के बोजन का समय ऑट मिलेगादी के स्वाजन के समय का समय आप अगर बुरख्या मंदिर आते हैं तो बुरख्या मंदिर से 50 किलो मीटर की तूरी पे पवीतर गेलो नदी के गाट पर इस्तीत लखन गर गाउं की विजीट अवश्ये करें क्योंके यहां पर है परम पुझे संसरी दमुदर दास जी की समाधी जहां पर जाकर आप उनकी समाधी के दर्शन कर सकते हैं आज के वीजियों में बस इतना है जल्द ही मिलेंगे किसी नए वीडियो में नए टोपिक के साथ अमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और मेरी चिनल को जरूर से सब्सक्राइब करें